हेलो दीर स्टूडेंट्स वेल्कम टु दा ओफिशल यूटूब चैनल आफ दा हो में कैडमी आज हम पढ़ने वाले हैं फेस्टिवल्स और उनसे रिलेटिड के किस स्टेट के वो फेस्टिवल्स है या किस यूनियन टेरिट्री के है जेके से इसमें से हर बार जो है कोशन प में प्योंदय को क्षिफ्ट में ने ने तो यह जासे ने कोशन परमपलोड़िसों को चीजन को जो जो मैं लाश्ट पे पढ़ा रहा हूं जरूर इनienstdel बेकर इन चीज़ों चोब को चैप्र कीजिये यह छोटी छोटी वीडियोस होगी जो कि आपको mark जो है वो दिलाई की और आप जानते है एक एक नमबर की importance आपके एक नमबर से वो रह सकता है और कोई एक नमबर से ही अपनी selection करवा सकता है अब यहां पर तो हम इन festivals और state और union territory को देखेंगे जेकेससबी क्लासफोर्ट में भी यहां से कोशन आया था कैरला का फेस्टिवल पूछा गया था तब भी हम पढ़ाई थे और आज भी जो हम यह पढ़ाने जा रहे है चले श्टार्ट करते हम इस टॉपिक को अच्छा जो कल हमने एक वीडियो अपलोड की थी इसमें शेवाइस इशू हो गया था रात के टाइम जो है रिकॉर्ड की थी तो उस टाइम ना जाने माइक जो है वो बंद हो गया था या क्या उससे इग्नूर कीजिए चले अब यहां पर हम फेस्टिवल देखेंगे उसे लावाब भी हमारे पास जो है पर बंद है यहां पर जा रहा है जहां पर कशमीरि यंग लिडरशिप यहाँ चाएगा लड़ीटिड हमने इस इम्टोग्राफिक्स भी अप्लोड की ही थी तो यहां पर याद रखेंगे तूली फेश्टिवल है, एपल फेश्टिवल है, गुरेज से इसी तरीके से कुछ और फेश्टिवल भी है जो यहां पर मनाई जा रहे हैं अब हेमाचल परदेश के बारे में आते हैं, हेमाचल परदेश के ये फेस्टिवल मनाया जा रहा है चलते हैं आगे उत्राखंड का देखेंगे उत्राखंड में हमारे पास दो फेस्टिवल होंगे एक हमारे पास जो होगा वो हरीला फेस्टिवल होगा याद रखेंगे हरीला फेस्टिवल और दूसरा फेस्टिवल हमारे पास आईगास फेस्टिवल होगा यह कहां पर मनाया जा रहा है उत्राखंड में मनाया जा रहा है कहां पर उत्राखंड में बताएए कौन सा फेस्टिवल होगा हरीला फेस्टिवल होगा और आईगास फेस्टिवल होगा जो के उत्राखंड में मनाया जा रहा है जले अगला राजिस्तान का फेस्टिवल देखेंगे नमबर आठ पर दिया गया है गंगोर फेस्टिवल राजिस्तान में जो फेस्टिवल मनाया जा रहा है उस फेस्टिवल का नाम क्या है गंगोर फेस्टिवल तो याद रखियंगे कहां पर मनाय जा रहा है राजिस्तान में मनाए जा रहा है अगला हम देखेंगे उतारा Yen Festival अगला फिस्टीवल जैसे भी आप इसे प्रोनौस करें स्पेलिंग याद रखियंगे उतार यन फिस्टीवल जो है ये गुजराद में मनाए जा रहा है कहां नमबर दस जो फेस्टिवल है ये महराष्टरा का फेस्टिवल है कहां का महराष्टरा का फेस्टिवल है और फेस्टिवल का नेम जो है वो गुड़ी पड़वा है तो याद रखेंगे गुड़ी पड़वा जो फेस्टिवल है वो कहां पर मनाया जा रहा है महराष्टरा में मनाया जा रहा है तो हमने अभी तक जो है वो 10 फेस्टिवल जो है वो कम्पलीट के मैं उमीद करता हूँ आपको इसी वीडियो में ये फेस्टिवल याद होंगे पहला तूलिफ फेस्टिवल, एपल फेस्टिवल और गुरेस फेस्टिवल जमू कश्मीर में अगला हमारे पही माचल के कुन से हालदा फेस्टिवल है और साजो फेस्टिवल है बीना सिक्रीन पे देखे वे इसे एक बार रिपीट किये मेरे साथ उतराखन का जो फेस्टिवल था हमने गंगोर फेस्टिवल पढ़ा, गुचरात का हमने उतारयन कुण सा होगा? ठीक है? लोकरंग फेस्टिवल होगा कौन सा होगा लोकरंग फेस्टिवल होगा मद्य पर्देश का और मालवा फेस्टिवल होगा यह दो फेस्टिवल आप याद रखेंगे लोकरंग फेस्टिवल कहां का होगा मद्य पर्देश का होगा और मालवा फेस्टिवल कहां का होगा मद्य प्रदेश का होगा चलते सौथ इंडिया की तरफ और अब देखेंगे हम करनाटका के फेस्टिवल और नीचे तामिल नाडू आंधरा इनके फेस्टिवल देखने जा रहे हैं करनाटका के फेस्टिवल में हाप जानते हैं हम्पी और कम्बाला जो है ये करनाटका के फेस्टिवल है हम पी फेस्टिवल है कर पूछा जाए कि स्टेट का फेस्टिवल है मैं उम्मीद करता हूँ अब सही आंसर देंगे ये करनाटका का फेस्टिवल होगा और दूसरा फेस्टिवल करनाटका के से है और के से ही कंबाला है तो ये जो है दो फेस्टिवल है अंबाला नहीं कंबाला है करनाटका का फिश्टिवल अब हम बात करनेreto है आंधरा परदेश की आंधरा परदेश का जो है हमारे पास वह योगाडी स्पीवल। कौन सा योगाडी फेस्टिवल जो है वो आंधरा परदेश का है कहां का है आंधरा परदेश का है आप देखिए पॉंगल फेस्टिवल जो है यह कहां का है तामिल नाडू का है काफी इंपॉर्टेंट है तामिल नाडू का फेस्टिवल पॉनम है पॉंगल है आप देखिए जो पिछली बार आपके जेके सेस्वी किलासफोर्थ में पूछा गया था, वो ओनम फेस्टिवल के बारे में पूछा गया था, ओनम फेस्टिवल कहां का है, कैरिला का फेस्टिवल है, कहां का है, बताइए, कैरिला का फेस्टिवल है, कौन सा फेस्टिवल है, ओनम फेस्टि का का लाका फेस्टिवल होगा अद्कुल पोंगल जो होगा वह कहां का का होगा कैरला का होगा बढ़ते हैं और उडिसा के फेस्टिवल तरफ उडिसा के कुछ in important festival देख लेते हैं जिसमे राजा पर्बा फेस्टिवल है और नोखाई फेस्टिवल है उडीसा का फेस्टिवल होगा 1920 नंबर पे दिया गया है उडीसा का फेस्टिवल राजा परबा फेस्टिवल है और नोखाई फेस्टिवल है जो के उडीसा का फेस्टिवल होगा और कैरला का एक ओर आगे चलते है West Bengal की तरफ और West Bengal में भी कुछ important festival है ये पूजा से related है दुरगापूजा और काली पूजा जो है ये West Bengal में जो है करवाई जाती है वहां पर ये फेस्टिवल बनाया जाता है और अगर च्छट कुजा के बारे में आएगा ये भी एक important फेस्टिवल है तो ये बिहार से related होगा ये वो फेस्टिवल है जो न्यूज में जो है रहा करते है तो मैं उमीद करता हूँ आपको इतने फेस्टिवल जो है वो पहचानने आ जाएंगे जब भी आपके examination में आएगा एक से दो बार अगर ये सुन लेते हैं आपको जरूर जो है ये चीज़े याद हो जाएगी अब हम चलते हैं आसाम की तरफ तरफ साम में जो फेस्टिवल है वो भोगाली बीहू फेस्टिवल होगा कौन सा होगा भोगाली बीहू फेस्टिवल होगा याद रखेंगे अब मैगालिया का फेस्टिवल देख लेते हैं मैगालिया में जो फेस्टिवल होगा वो वंगला फेस्टिवल होगा मेगालिया में जो फेस्टिवल है वो वंगला फेस्टिवल है याद रखेंगे मनिपूर का जो होगा यौश हैंग फेस्टिवल है कौन सा यौश हैंग फेस्टिवल है तरिपूरा का जो फेस्टिवल होगा गेरिया पूजा फेस्टिवल होगा कौन सा गेरिया पूजा फेस्टिवल होगा अब देखें नागालेंड का फेस्टिवल ये तो आप नहीं बूलेंगे अभी न्यूज में रहा है नागालेंड जो है वहां का जो फेस्टिवल है वो हॉरन बिल फेस्टिवल है और इस फेस्टिवल को अभी जो है वो नागालेंड में जो अभी हुआ था 10 civilians killings को बाद इस फेस्टिवल को बंद कर दिया गया था ठीक है तो यह हॉरन बिल फेस्टिवल जो होगा वो नागालेंड का होगा फिर चापचर कूट फेस्टिवल जो है ये मिजोरम का फेस्टिवल है चापचर कूट फेस्टिवल जो होगा ये कहां का होगा वो मिजोरम का फेस्टिवल होगा याद रखेंगे मिजोरम का फेस्टिवल जो होगा उस फेस्टिवल का नाम क्या है चापचर कूट फेस्टिव मिजोर्म का फेस्टिवल क Works 하면 वा हम इस्परवा की पूंट से चाहिए तेस्टेवल इसवार इम्स 대कार वीजिएकेत्我 पूंट के स gonna have a तो याद लगाना के दों एंड जो कि हम ने पहले भी डिसक्स किह थे वत आपके लिए जो है वो यह यादख लेना बुनालू फेस्टिवल के बारे में बुनालू फेस्टिवल जो होगा वो कहां पर होगा तिलंगा नाम में होगा उडिसा के हमने दो फेस्टिवल उपर देखे राजा परबा और नुखाई फेस्टिवल और यहां पर जो है एक और फेस्टिवल उड ये दो उत्सव है ये एक साथ मैंने लिखे हैं ताकि आपको इन दोनों को केमपेर करके आप पढ़ सकें एक हमारे पास आता है पूरी रत उत्सव जो के उडीसा में मनाया जाता है दूसरा आता है कलपैती रत उत्सव जो कैरला में मनाया जाता है तो बताएए उडीसा और कै वेटिवल कौन कौन से है? पूरी रत अचज्या है, और कल पहत ही रत अचज्ब है, ये दो मजा कहां पर मनाए चाते है, कैरला में मनाए चाते है, टो अमेद करता हूं कि ये आप आपकों व्याद रहेंगे, अब लाश्मberry हम देखते हैं, Sikkim yam Feshtival Sikkim yam Feshtival Sikkim yam Feshtival के नाम कहा से होगा LOWSur Feshtival के नाम से Sikkim yam Feshtival मनाया जाता है तो इस वीडियो में हमने जो ड़े इन्हें जो है आप एक बार रपीट कीचिए ठीक है और आप और डिटेल में पढ़ना चाहते है तो अपनी बुक से पढ़ सकते हैं जो भी आपके पास बुक है उसमें और भी दिये गए होंगे वहां से भी पढ़ सकते हैं यहां पर त हमने इनको कवर करने की तो पुशिश की, अच्छे इसके अलावा जो है दो बाते कर लेते हैं तो पहली बात यह है कि जो स्टूडेंट सिविक्स की पीडियफ मंग रहे हैं आपको यह बता दो हमारे पास जो है पीडियफ इतनी जादा होती क्योंकि हम कंटेंट राइटिंग का काम करते हैं दिफर्ट दिफर्ट पब्लिकेशन के लिए हम कंटेंट लिखते हैं तो इसकी वज़ाए से जो है पीडियफ का जो है वह नाम ना दे पाए और जिसकी वज़ाएसे पीडियफ या तो डिलीट हो चुकी है या तो जो हमें नहीं मिल रही है क्योंकि इतनी जादा जो हो डेली बेंगईड हैं तो वह मिल नहीं रही है क्योंकि हमें फूचर में भी जो उससे पड़ाणा था तो एक थो हमारा भी नुक्सान हो गिया है क्या हमें नहीं मिल रही है मंभी कहीं हो या तो डिलीट होगई हो उसका जो हमें पता नहीं है 比니다 दूसरी बात यह कि अभ जो है के लिए आप प्रपेर कर रहे हैं थैंक्स वर वाचिंग वेशो गूट लएक